सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। Friends, आज का हमारा topic है शोध समस्या। आज के हमारे इस वीडियो में हम शोध समस्या के विषय में जानेंगे। Friends, ये समाजशास्त्र का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अक्सर इससे रिलेटेड क्वेश्चन समाजशास्त्र के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, जैसे कि शोध समस्या से आप क्या समझते हैं, या फिर शोध समस्या किसे कहते हैं, शोध समस्या का चुनाव करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इत्यादि। आज के हमारे इस वीडियो में हम इन्हीं सभी पॉइंट्स के विषय में जानेंगे, तो इसलिए आपसे वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं शोध समस्या के विषय में। लेकिन इससे पहले हम शोध समस्या के विषय में जानें, हम जान लेते हैं सामाजिक अनुसंधान के विषय में कि सामाजिक अनुसंधान किसे कहते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मनुष्य एक जिज्ञासु प्राणी है। वह हमेशा से ही चीज़ों के विषय में और अधिक जानने का प्रयास करता रहा है। जैसे कि संसार में जो कुछ भी है वो क्यों है, किस लिए है, किस तरह से है, इस तरीके के बहुत सारे ऐसे प्रश्न मनुष्य के मन में उठते रहे हैं जिनका वो उत्तर खोजता रहा है और इनके उत्तर खोजने के अतः प्रयासों से ही मनुष्य ने जीवन और जगत के अनेकों रहस्यों को उजागर किया है। मनुष्य की ये जिज्ञासा सबसे पहले प्राकृतिक तथा भौतिक जगत की ओर थी, लेकिन बाद में फिर धीरे-धीरे मनुष्य की यह जिज्ञासा सामाजिक घटनाओं, प्रक्रियाओं और समस्याओं की ओर हुई, जिसके परिणाम स्वरूप मनुष्य ने धीरे-धीरे सामाजिक घटनाओं, प्रक्रियाओं और समस्याओं को समझने का प्रयास करना प्रारंभ किया। इन सब के विषय में सही-सही जानकारी प्राप्त करने के लिए मनुष्य ने वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया। शुरू-शुरू में ये पद्धति तो केवल प्राकृतिक और भौतिक विज्ञानों तक ही सीमित थी, लेकिन बाद में फिर इसका प्रयोग सामाजिक घटनाओं को समझने के लिए भी किया जाने लगा। मनुष्य के द्वारा वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करके समाज के बारे में या फिर यूँ कहें कि सामाजिक जीवन के बारे में ठीक प्रकार का ज्ञान प्राप्त करने को ही हम सामाजिक अनुसंधान कहते हैं। और शोध समस्या का चुनाव सामाजिक अनुसंधान का ही एक हिस्सा है जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मान लीजिए अगर आप बाहर कहीं जाने के लिए निकलते हैं, लेकिन अगर आपको यही ना पता हो कि आपकी मंजिल क्या है तो आप अपना रास्ता कैसे तय करेंगे। ठीक उसी प्रकार अगर हम यहाँ पर अपना अनुसंधान कार्य प्रारंभ कर रहे हैं तो अनुसंधान कार्य प्रारंभ करने से पहले हमें ये भी पता होना ज़रूरी है कि हम किस विषय के बारे में खोज कर रहे हैं। सरल शब्दों में कहें तो शोध समस्या का अर्थ यहाँ पर शोध के लिए किसी ऐसे विषय का चुनाव करने से है जिसे एक विशेष समुदाय के लोग कठिनाई के रूप में देखते हैं और जिसका गहन अध्ययन सामुदायिक तथा सार्वजनिक जीवन के लिए उपयोगी समझा जाता है।
शोध समस्या का चुनाव करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जिससे कि हमारे शोध कार्य में या फिर यूँ कहें कि अनुसंधान कार्य में किसी भी तरह का कोई विघ्न ना पड़े या रुकावट ना आए। क्योंकि सामाजिक अनुसंधान एक ऐसा कार्य है जिसे बहुत सोच समझ कर किया जाता है, क्योंकि यदि एक बार विषय के चुनाव में कोई भी गलती हो जाती है या फिर यूँ कहें कि असावधानी बरती जाती है तो अनुसंधान का परिणाम भी गलत हो सकता है। इसके साथ ही साथ परिश्रम, धन और समय की भी बर्बादी हो सकती है। इसलिए समस्या के चुनाव के बारे में कुछ व्यवहारिक बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि इस प्रकार हैं। पहला है विषय या समस्या के बारे में प्रारंभिक ज्ञान। हम जिस किसी भी विषय का चुनाव कर रहे हैं अपने अनुसंधान कार्य के लिए, हमें उसके विषय में कुछ शुरुआती ज्ञान होना आवश्यक है। अगर समस्या के विषय में शुरुआती ज्ञान है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है तो अनुसंधानकर्ता को चाहिए कि वह समस्या के विषय में कुछ शुरुआती ज्ञान प्राप्त कर ले। शोध समस्या के विषय में शुरुआती ज्ञान अनुसंधानकर्ता के लिए उतना ही ज़्यादा आवश्यक है या फिर यूँ कहें कि ज़रूरी है, जितना कि एक डॉक्टर के लिए रोगी की शारीरिक अवस्थाओं की जानकारी। जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है वह है सामग्री की सुलभता। हम जिस भी शोध समस्या का चुनाव अपने अनुसंधान कार्य के लिए कर रहे हैं, हमें यह पहले से पता कर लेना चाहिए कि उस समस्या के विषय में जो भी सामग्री हमें चाहिए वह हमें सुलभता से मिलेगी या नहीं मिलेगी, या फिर यूँ कहें कि उसके विषय में प्रमाणिक तथ्य उपलब्ध हैं या नहीं हैं। एक शोधकर्ता को समस्या का चुनाव यह देखकर ही करना चाहिए कि वह जिस शोध समस्या का चुनाव कर रहा है उसके विषय में विश्वसनीय तथ्य उपलब्ध हों। हमारा तीसरा पॉइंट है क्षेत्र के निर्धारण में सावधानी। हम जिस भी समस्या का चुनाव कर रहे हैं उसके लिए एक क्षेत्र निर्धारित कर लेना चाहिए और क्षेत्र निर्धारित करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम जिस क्षेत्र का निर्धारण कर रहे हैं वह क्षेत्र ना तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो और ना ही बहुत ही ज़्यादा छोटा, क्योंकि यदि क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा बड़ा हुआ तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा समय, धन और श्रम की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अतिरिक्त यहाँ पर अनुसंधान को बीच में छोड़ने की संभावना भी बढ़ जाती है। हमारा चौथा पॉइंट है उपयुक्त पद्धति का चयन। अनुसंधान शुरू करने से पहले ही अनुसंधानकर्ता को शोध विषय की प्रकृति के अनुसार ही अध्ययन की विधि का चुनाव करना चाहिए। हमारा पांचवा पॉइंट है तथ्य तथा उनके स्रोतों के बारे में ज्ञान। किसी भी अनुसंधान की सफलता तथ्यों के एकत्रीकरण पर ही निर्धारित होती है। अगर तथ्यों में कोई भी कमी होती है तो वह अनुसंधान पूर्ण नहीं हो पाता है।
अतः इसीलिए हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अनुसंधान के लिए हम जिस भी विषय का चुनाव कर रहे हैं, उसके लिए प्रमाणिक और उपयोगी तथ्य उपलब्ध होने चाहिए। इसके विषय में हमें पहले ही जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी तथ्यों की कमी के कारण या फिर स्रोतों तक न पहुँच पाने के कारण अनुसंधान कार्य को बीच में ही रोकना पड़ जाता है या फिर शोध विषय से संबंधित कुछ न कुछ ऐसा रह जाता है जिस तक हम पहुँच नहीं पाते हैं और हमारी जानकारी अधूरी रह जाती है। हमारा अगला पॉइंट है संभावित कठिनाइयों का ज्ञान। हम जिस भी शोध समस्या का चुनाव करते हैं या फिर यूँ कहें कि शोध विषय का चुनाव करते हैं तो अनुसंधान कार्य प्रारंभ करने से पहले ही हमें यह समझ लेना चाहिए कि हमारे अनुसंधान कार्य में कितनी कठिनाइयों का सामना हमें करना पड़ेगा। क्योंकि जब हम अनुसंधान कार्य में आने वाली समस्याओं का पहले से ही अनुमान लगा लेते हैं, तब हम उनसे निपटने के लिए तैयार रहते हैं और इसके कारण हमारा धन, समय और श्रम इन तीनों की ही बचत होती है, इनकी बर्बादी नहीं होती। हमारा अगला पॉइंट है जिसका हमें ध्यान देना है, समय और व्यय का ज्ञान। हम जिस भी शोध समस्या के विषय में अनुसंधान कर रहे हैं, उस विषय में अनुसंधान कार्य आरंभ करने से पहले ही हमें इस बात का पता कर लेना चाहिए कि इसमें कितना समय जाएगा और कितना धन जाएगा, क्योंकि यदि इसकी संपूर्ण जानकारी हमारे पास नहीं होगी तो बीच में हमें अपने अनुसंधान कार्य को रोकना पड़ सकता है। सरल शब्दों में कहें तो अगर हम इसके विषय में पहले से ही ज्ञान प्राप्त नहीं करते हैं, पहले से ही जानकारी इकट्ठा नहीं करते हैं, तो इस बात की संभावना सबसे ज़्यादा बढ़ जाती है कि हमारा अनुसंधान कार्य बीच में ही रुक जाए, इसकी सफलता की संभावना कम हो जाती है। इन सभी बातों से यह स्पष्ट हो जाता है कि अनुसंधान को आरंभ करने से पहले उचित समस्या का चयन और उससे संबंधित विभिन्न पहलुओं की जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन्हीं सभी बातों पर हमारे अनुसंधान कार्य की सफलता या फिर विफलता निर्भर करती है। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी शोध समस्या के विषय में। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।